Hello students, I hope you all are good. So अब हम मैथ्स में चैप्टर नंबर टेन की लास्ट एक्सरसाइज करने जा रहे हैं, जिसमें हम Calculating Number of Days ये करना सीखेंगे, किस तरह से डेज को कैलकुलेट करना जाता है। आ, अब हम इसमें क्या लर्न करने वाले हैं कि आपको दो डिफरेंट डेट्स गिवन है, उनके बीच का डिफरेंस ये आप अब निकालेंगे कि उनके बीच में कितने डेज का डिस्टेंस रहा है। अभी तक हमने टाइम के बीच का डिफरेंस निकाला था, दो टाइम गिवन होते थे उनके बीच का डिफरेंस निकाल रहे थे, बट यहाँ पे हमें डेट गिवन होगी, जैसे 15 अप्रैल एंड 22 जून, तो इनके बीच में कितने डेज पड़े, इस तरीके से आप निकालेंगे। सो ये कुछ एग्जाम्पल्स ये वन है, जब हम एक्सरसाइज करेंगे तो आपको ये भी समझ आ जाएँगे। जैसे कि ये वाला मैं आपको बता दे रही हूँ, How many days are there from 15 June to 29 August. 15 जून से अगस्त के में कितने दिन आते, इन दोनों डेट्स को इंक्लूड भी करना है। तो आप बताओ जून में कितने होते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये पता होना चाहिए जून के मंथ में कितने डेज होते हैं। तो जून के मंथ में होते हैं हमारे 30 डेज। इट मीन्स 30 में से हम 15 को तो काउंट करना ही करना है हमें, तो एक नंबर कम 14 माइनस करेंगे तो आएगा 16 डेज। 16 डेज हो गए जून के, जुलाई के पूरे 31 डेज और अगस्त के कितने days, 29 days. Total days हो गए 76 डेज। इस तरह से हम डेज कैलकुलेट करेंगे। अब ये देखिए इस पेज पे आपको यही, अ, डेट, मंथ और ईयर को शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखते हैं। तो 14 का होता है डे, मंथ होता है 6 और ईयर होता है 2019। इसको फुल फॉर्म में लिखते हैं 14 जून 2019 और शॉर्ट फॉर्म में जो मंथ होता है उसका नंबर डाल देते हैं। तो जो अभी की फर्स्ट एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें आपसे पूछे जा रहे हैं कुछ क्वेश्चन जिनके आंसर्स आप लिखेंगे। पहला क्वेश्चन है how many days are there in a year, year में कितने डेज होते हैं। तो ये आपको पता होगा ए वन ईयर में 365 डेज होते, होते हैं। Next, how many days are there in a leap year. Leap year वो ईयर होता है जिसमें हमारे फरवरी के मंथ में होते हैं 29 डेज। कौन सा ईयर लीप ईयर होता है जिसमें हमारे फरवरी के मंथ में होते हैं थर्टी, 29 डेज।
सो लीप ईयर में वन डे बढ़ जाता है, 366 डेज हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि इस साल फरवरी के मंथ में होंगे 29 डेज, और ये फरवरी के मंथ में 29 डेज कब आता है? हर चार साल में एक बार, फोर इयर्स में एक बार। Name all months with 30 days. आपको 30 डेज जिन जिन महीनों में होते हैं उनके नाम लिखने हैं। तो आप ये कैलकुलेट कैसे करेंगे? जैसे ये जो आपकी फिंगर होती है, हम लोग इस तरीके से करते हैं, जैसे ये हो गया जनवरी, फिर फरवरी, आ, ये देखिए जैसे हो गया ये आपका जनवरी, देन ये बीच का फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई। फिर ऐसी जो ऊपर वाली है ना, ये, ये दिख रहा है उठा हुआ, इसको हम 31 डेज के अंदर काउंट करते हैं। तो ऐसे ही आएंगे हमारे अप्रैल, जून, सितंबर, नवंबर, ये सारे मंथ हो गए 30 डेज के। एंड बाकी जो है जनवरी, मार्च, मई, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर, ये में हो गए 31 डेज। लीप ईयर में फरवरी में कितने डेज होता है? लीप ईयर में फरवरी में एक डे एक्स्ट्रा होगा, तो फरवरी में होंगे 29 डेज, अदरवाइज होते हैं हमारे 28 days. Next question number 2 देखिए, आपको क्या गिवन है? डेट्स गिवन है। इन डेट्स को शॉर्ट फॉर्म में आप क्या करेंगे? लिखेंगे। तो ये देखिए आप शॉर्ट फॉर्म में इसे किस तरीके से करेंगे, कुछ इस तरीके से करेंगे। मैंने आपको इसका ए एंड सी पार्ट करके दिखा रही हूँ। बाकी के जो बी एंड डी पार्ट है 17 जून 2017 एंड 28 नवंबर 2015, ये वाले दोनों पार्ट आप खुद करेंगे। सो ये देखिए इसका ए पार्ट था 8 का 8, मार्च को लिखते हैं 3 क्योंकि थर्ड नंबर पे आते हैं ना जनवरी, फरवरी, मार्च, तो थर्ड नंबर एंड 2009। ऐसे 25 मई, मई के लिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई आता है 5 नंबर पे, इसलिए हमने उसकी जगह लिख दिया 5 एंड देन 2008। इस तरह से शॉर्ट फॉर्म में आप डेट लिखेंगे, जैसा कि आप ज्यादातर इस तरह से डेट अपनी नोटबुक्स में लिखते हैं, है ना, तो इस तरीके से आप डेट लिखेंगे। नेक्स्ट देखिए जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, find the number of days between the following. आपको नंबर ऑफ डेज बताने इन दो के बीच में। हिंट क्या दे दी, do not include the mention date. जो डेट्स मेंशन है उनको तो इंक्लूड करना ही नहीं है आपको, उनको काउंट नहीं करेंगे। बाकी अदर डेट्स को, बीच की जो डेट्स है उनको काउंट करेंगे। सबसे इजी तरीका है इसके निकालने का, जैसे कि आपका ये पार्ट है 10 अगस्त एंड 5 सितंबर। इसमें आप क्या करेंगे, number of days in August, अगस्त के पहले निकालो। अगस्त में होते हैं टोटल 31 डेज। 10 डेज को तो निकाल दो, वो हमें गिनने नहीं। 31 में से 10 गए 21 डेज, इट मीन्स अभी 21 डेज बचे हैं अगस्त के बाद के। और सितंबर के कितने हो गए, 5 सितंबर तक का काउंट करना है। 5 सितंबर तक में 5 डेज हो गए, बट ये जो 5 सितंबर वाली डेट है ना, इसे काउंट नहीं करना, तो 1 माइनस कर देंगे तो हो जाएगा 4 डेज सितंबर के। टोटल डेज कितने हो गए, 21 प्लस 4, 25 डेज हो गए इनके बीच के।
ऐसी बी पार्ट देखिए, जनवरी एंड फरवरी का मंथ गिवन था। जनवरी के मंथ में होते हैं thirty one days, thirty one में से ट्वेंटी एट गया, आपका आया थ्री। एंड नेक्स्ट फरवरी का निकालना था, फरवरी का थर्टीन फरवरी तक का था, थर्टीन को तो काउंट ही नहीं करना, इट मीन्स वन माइनस कर देंगे तो हो जाएगा twelve days. Twelve days plus three days is equals to total fifteen days है। और जैसे कि अगर आप चेक करना चाहो, मैं आपको एक तरीका बताती हूँ, जैसे ट्वेंटी एट जनवरी के बाद से कितने, समझ लो आपकी ट्वेंटी एट जनवरी के बाद से हॉलीडे पड़ गई है और थर्टीन फरवरी से आपने स्कूल, अ, स्टार्ट कर दिया स्कूल जाना, एग्जाम्पल दे रही हूँ, ठीक है। मैं इस डेट के बाद से आपकी छुट्टियाँ पड़ गई हैं और इस डेट से आपने जाना शुरू कर दिया, तो आप बताओ ट्वेंटी नाइन जनवरी, थर्टी जनवरी, थर्टी वन जनवरी, फरवरी का मंथ शुरू हो गया, एक फरवरी, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, थर्टीन को तो काउंट ही नहीं करना, तो टोटल कितने हो गए ये फिफ्टीन डेज हो गए। बट ये जो प्रोसीजर है थोड़ा लॉन्ग लगता है, इसलिए हम डायरेक्ट कैलकुलेशन करते हैं, इससे जल्दी आंसर हमारा निकल जाता है फ्यू सेकेंड्स के अंदर ही। नेक्स्ट देखिए नवंबर एंड दिसंबर की है, नवंबर में हो गए थर्टीन में से फोर गए, आ गए हमारे ट्वेंटी सिक्स डे, एंड दिसंबर में आ गया ट्वेंटी फोर डेज। ट्वेंटी फाइव वाले को तो काउंट ही नहीं करना, इट मीन्स ट्वेंटी फोर डेज की हॉलीडे थी दिसंबर की, तो दोनों का प्लस करा, twenty six plus twenty four is equals to fifty days. Next teachers day and children's day बताने हैं। टीचर्स डे होता है फाइव सितंबर को सेलिब्रेट एंड चिल्ड्रंस डे होता है फोर्टीन नवंबर। इन दोनों के बीच का आप निकाल लो। सितंबर में होते हैं थर्टी, थर्टी में से फाइव गए, ट्वेंटी फाइव डेज। अक्टूबर का पूरा महीना आ गया। नवंबर के महीने के शुरू के थर्टीन डेज, मतलब चौदह तारीख से कंटिन्यू ज्वाइन कर दिया, तो चौदह को कट में से वन माइनस करा, थर्टीन हो गया। इन तीनों को क्या कर दोगे अब आप प्लस, तो आ गया सिक्सटी नाइन डेज, ये आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट देखिए E part same as it is है, इसमें भी आपको दो डिफरेंट डिफरेंट, अ, डेट्स के लिए वो हिंट दे रखे हैं, जैसे क्रिसमस डे के इंपॉर्टेंट डेज के नेम गिवन है, जैसे क्रिसमस डे किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, पच्चीस दिसंबर, छ-, अ, रिपब्लिक डे छब्बीस जनवरी। दोनों की डेट्स, अ, दोनों मंथ की डेज निकाल कैलकुलेट करोगे, दिसंबर का आ गया थर्टी वन में से ट्वेंटी फाइव माइनस करा, आ गया आपका सिक्स डेज। एंड ऐसे आपने जनवरी का निकाला, ट्वेंटी सिक्स में से वन, ट्वेंटी फाइव डेज इधर आ गए, दोनों प्लस करा, टोटल थर्टी वन डेज आ गए।
तो इस तरीके से आप ये वाला पूरा क्वेश्चन करेंगे। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन देखिए, इसके तीन वर्ड प्रॉब्लम्स गिवन है। फर्स्ट है मिस्टर मिस्टर वीराप्पन ने took 23 days of leave from office. जिन्होंने 23 डेज की लीव ली है, मीन्स छुट्टी ली है, कहाँ से? ऑफिस से। If his last working day was 16 July, अगर वो लास्ट 16 जुलाई को ऑफिस गए हैं तो on what date did he have to join the office after leave? तो देन 23 डेज की लीव के बाद उन्हें कौन से डे को ज्वाइन करना होगा? सो, आपको पता है 16 जुलाई से उन्होंने जाना छोड़ दिया, तो जुला, जुलाई के कितनी लीव हो गई जुलाई मंथ की? 15 डेज। जुलाई के 31 में से 16 माइनस कर दिया, टोटल 15 डेज जुलाई की हो गए। बट उन्होंने लीव ली थी 23 डेज की, अभी 23 में से कितनी लीव बची है? 8 डेज की, तो 8 दिन और लगा लो अगस्त के। इट मीन्स उन्होंने ज्वाइन कब करा होगा? 9 अगस्त से ज्वाइन करा होगा, क्योंकि टोटल ये 23 डेज हो गए ना, इसके बाद ही उन्होंने ज्वाइन करा है ना, तो इस 8 तारीख के बाद से उन्होंने ज्वाइन करना स्टार्ट करा है। इट मीन्स 9 अगस्त। नेक्स्ट बार देखिए, Meena's aunt was on a long visit of 54 days to Dubai. Meena की आंट है जो लॉन्ग विजिट के लिए गई है, मतलब बहुत लंबी विजिट, अ, घूमने गई है फिफ्टी वो, 54 डेज के लिए, कहाँ? दुबई। अगर वो वहां पे 10 मई को पहुंचती है तो 52 डेज बाद वो किस दिन उधर छोड़ेगी, मतलब उस जगह को छोड़ेंगी। मई में वो पहुंची है किस दिन? 10 में। बट उस 10 तारीख को भी हमें इंक्लूड करना है, मतलब 10 को भी हटा दो अभी, एक तरह से 9 तारीख के बाद से उनकी ट्रिप स्टार्ट होगी। तो मई के 9 डेज माइनस कर दी तो टोटल 22 डेज तो मई के हो गए। फिर आपके जून के हो गए 30 डेज, क्योंकि 30 प्लस 22 होते 52, जबकि उन्होंने ल-, घूमने के लिए कितने दिन के लिए गई थी? 54 डेज के लिए। अभी भी 54 डेज कंप्लीट नहीं हुए, तो जुलाई के मंथ के भी 2 डेज उन्होंने काउंट कर लिए। देन उसके बाद 54 कंप्लीट हो जाएगा आपका, टोटल 54 डेज के लिए वो गई है ना, तो 54 डेज आपको कंप्लीट कर, 22 डेज मई के, 30 डेज जून के एंड 2 डेज जुलाई के। इट मीन्स 3 जुलाई को, 3 जुलाई को वो लीव कर देगी दुबई। नेक्स्ट देखिए last, Fatima's 21 days at camp finished on thirty first, 30 September. Fatima नाम की जो गर्ल है उनका कैंप खत्म हो रहा है 30 सितंबर को। कैंप कितने दिन का है? 21 डेज का है, जो कि 30 सितंबर को खत्म हो रहा है। तो स्टार्ट कब हुआ था ये आपको बता रहे हैं। 30 सितंबर को स्टार्ट हुआ है, 21 डेज का था, जब उसने तीस तारीख को स्टार्ट करा है इट मीन्स कि अभी इसमें एक डे इंक्लूड है ऑलरेडी, मतलब ट्वेंटी वन डेज का था ना, जिसमें से थर्टी को स्टार्ट करें, मतलब एक दिन तो थर्टी हो गया, तो एक दिन हम ऑलरेडी यहाँ पे कम कर देंगे, ट्वेंटी वन की जगह ट्वेंटी कर देंगे। या तो आप यहाँ पे बढ़ा सकते हो थर्टी में थर्टी वन कर दो, या तो आप इधर वाली साइड में माइनस कर दो, ट्वेंटी वन का ट्वेंटी कर दें, फिर माइनस करेंगे तो टेन डेज, मतलब टेन सितंबर, इट मीन्स दस सितंबर को उन्होंने स्टार्ट करा होगा। टेन सितंबर को स्टार्ट करा, तभी जाके उनका कैंप खत्म हो रहा है तीस सितंबर को। तीस सितंबर को लास्ट डे है, तो मतलब वो भी डे काउंट किया जा रहा है, इसलिए हमने वहां पे ट्वेंटी माइनस करा, ट्वेंटी वन ना करके, वरना अदरवाइज हमारा ट्वेंटी टू डेज की डेट निकल जाएगी। तो ये था आपका चैप्टर नंबर टेन, यहीं पे आपका फिनिश होता है। आई होप आपको समझ आएगा। अगर आपको चैप्टर टेन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, प्रॉब्लम हो, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में मैसेज करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching this video.